अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है दोस्तों? ठीक है, हम उम्मीद करते हैं सब खैरियत से होंगे। आमीन या रब्बिल आलमीन। हम भी बिल्कुल ठीक ठाक है, फिटफाट है, अल्लाह पाक के फजल करम रहम और शुक्र के साथ है। तो आज की जो हमारी वीडियो आपने कंप्लीट देखनी है, क्योंकि ये गर्मी के हिसाब से मैं एक बेहतरीन नुस्खा आप सब भाइयों के लिए लेके आया हूँ। और इंशाल्लाह आपने अगर ये वीडियो देखी तो इंशाल्लाह भाई को दुआएं करेंगे। ऐसा नुस्खा ऐसा नुस्खा कि आपका मैं समझता हूँ कि एक पैसा खर्च नहीं होना। अगर आपके पास सिर्फ एक चीज़ हो तो आपके तितर बिल्कुल फिट और चुस्त, तवाने, ताज़े और हेल्दी रहेंगे इंशाल्लाह। असल में अभी है गर्मी का सीज़न, काफ़ी दोस्तों के तितर बुलाई कर रहे हैं, काफ़ी दोस्तों के तितर जो है सही बुलाई नहीं कर रहे, सही चल नहीं रहे, गर्मी करते हैं, तलखी करते हैं, नोकबाजी करते हैं, सेकते हैं, तितर के साथ जो है सो लड़ करते हैं, सही खुलकर बोलते नहीं। जिन दोस्तों के तितर जो है सो अभी तक भी मस्तियों में नहीं आए और वो परेशान है, या तितर आपका कमज़ोर है, चुस्ती नहीं दिखला रहा, सुस्त है, ढीला ढीला रहता है तो, और अगर आपका तितर बीट सही नहीं करता, आपका तितर खुराक सही नहीं खाता और बिल्कुल चिड़िया जैसी छोटी बीट है वाइट कलर की, तो उसको समझो कि गर्मी लगी हुई है। इन और भी इसके जो जितने फ़ायदे मैं बताऊं वो कम है, अगर फ़ायदे बताने बैठूँ तो वीडियो बहुत लंबी हो जाएगी। और जिन दोस्तों के तितर जंगल में ले जाते हैं, सिर्फ भागते रहते हैं, इधर उधर देखते हैं, कमज़ोर हैं, ढीले हैं, सही से खुराक नहीं खाते, उनका गला सही नहीं है, आवाज़ करते हैं तो आवाज़ उनकी साफ़ नहीं आती और टांगों से सुस्त है, जिससे में उनकी चुस्ती नहीं है, कमज़ोरी है, तो इन सभी बीमारियों का एक इलाज है। उस चीज़ से कौन वाकिफ़ नहीं है, हर किसी को पता है कि शहद जो है, शहद के कितने बड़े बेशुमार फ़ायदे हैं। बहुत ही ज़बरदस्त अल्लाह पाक की हमारे पास नेमत है। और तकरीबन मैं समझता हूँ कि हर घर के अंदर ये चीज़ जो है सो मौजूद है, बारह महीने तकरीबन जो है सो यूज़ होती है। सर्दियों में इसका जो इस्तेमाल है बहुत ज़्यादा होता है। तो आप को अगर वीडियो अच्छी लगे तो हमारे चैनल को लाइक और सब्सक्राइब कर दिया करें, ताकि हमारा हौसला बढ़े और हम मज़ीद अच्छी वीडियो बनाएं। काफ़ी दिन जो है सो मेरे चैनल पर खुराक की वीडियो आई नहीं थी। बहरहाल अभी क्या है, सीज़न है गर्मी का, गर्मियों में इतनी खुराकें चलती नहीं थी, तर सिंपल चलते हैं, इसी वजह से हम नहीं लगाते। व्लॉग्स वाली वीडियो डालता हूँ। पर अब जो है सो काफ़ी दोस्तों के कमेंट्स भी आ रहे थे, लोग पूछ भी रहे थे दोस्त। तो इन सभी बीमारियों का ऐसे समझो कि शर्तिया इलाज है। अगर आप अपने तितर को टूर्नामेंट वगैरह पे, पाली पे, चक्री पे ले जाते हैं, वहाँ पर आपका तितर थक जाता है, बैठ जाता है, सही से खड़े होकर बुलाई नहीं करता, उसकी टांगें कमज़ोर हैं, तो और वहाँ पर तितरों के साथ लड़ता है, भागता है या अवर मस्ती, अवर मस्त हो जाता है, अवर हीट कर जाता है या स्लो हो जाता है, सुस्त हो जाता है। तो वहाँ पर भी आप इंशाल्लाह तितर को टूर्नामेंट पर भी लगा कर आप देखेंगे या कहीं दोस्तों के साथ तितर को रख कर चेक करेंगे तो जैसे तितर आपका आज चलता है, अगर आपने आज ये पानी डाल दिया, ये जो खुराक मैं आपको बता रहा हूँ, ये जो नुस्खा बता रहा हूँ, आज आपने ये डाला, ठीक दूसरे दिन या चार दो घंटे तीन घंटे के बाद आप जाकर तितर को तितरों के साथ जोड़ते हैं तो मैं समझता हूँ कि आपको ज़मीन और आसमान का जैसे फ़र्क होता है, दिन और रात का जैसे फ़र्क होता है, ऐसे आपको वाज़ेह तौर पर फ़र्क साफ़ नज़र आ जाएगा। इसमें आपके मेरे हिसाब के मुताबिक, मेरे अंदाज़े के मुताबिक, मेरे ख्याल के मुताबिक आपके दस रुपये भी, दस पैसे भी खर्चे नहीं, खर्चा नहीं होना। हर चीज़, यह चीज़ हर घर के अंदर, किचन के अंदर, फ्रिज के अंदर मौजूद रहती है, क्योंकि हमारी ज़रूरत है। तो आप बिना टाइम वेस्ट किए वीडियो को कंप्लीट देखें, समझें और वीडियो अगर अच्छी लगे तो वीडियो को शेयर कर दिया करें ताकि किसी और दोस्त भाई को पता चले, किसी का परिंदा जो है सो सेट हो जाए तो वो भी जो है सो दुआएं करेंगे। असल में अब आपको करना क्या है कि शहद जो है, छोटी शहद, छोटी मक्खी वाली जो शहद है देसी, वो आपके घर में मौजूद होगी, तकरीबन होती है। और कोशिश करें अगर पुरानी है एक दो साल तो वो सबसे बेहतर है, नहीं तो जो भी है आपके पास वो ले आएँ। पानी जो आम सिंपल पानी है उसको आप नीम गर्म करें, बॉयल करके उसको ठंडा करें। ठंडा करने के बाद बाद पाँच से छः कतरे छोटी शहद के, छोटी मक्खी वाली जो शहद है वो डालें। पानी कोली के अंदर डालें हस्ब ज़रूरत, जितना पानी तितर को ज़रूरत है उसी के अंदर हल करके आप अपने परिंदे को पेश करें, उसकी कोली में डाल दें। तकरीबन दिन के दिन में आप वो पानी डालें, तकरीबन नौ दस बजे ग्यारह बजे जिस टाइम पर आप पानी डालते हैं, तितर को थोड़ा प्यासा रखें। बहरहाल ऐसे ही पानी ये बहुत अच्छा होता है, अल्लाह पाक की नेमत है। तितर दस्ती पीना स्टार्ट हो जाता है। जैसे जैसे तितर आपका ये पानी पिएगा, तितर की जान में ये पानी जाएगा, आप देखेंगे दो घंटों के बाद आपका तितर चुस्ती में आना स्टार्ट हो जाएगा। जो उसमें सुस्ती थी, कमज़ोरी थी, काहली थी, वो ख़त्म होना स्टार्ट हो जाएगी। अगर तितर आपका बीच नहीं कर रहा था, पतली और बिल्कुल चिड़िया जैसी पीठ कर रहा था, तो उसकी पीठ भी जो है सो मोटी, लंबी और ताज़ा दो तीन घंटों के अंदर ही आपको पता चल जाएगा। दूसरे दिन भी आपका तितर जो है सो अच्छी बीट करेगा। तितर का जो है सो गला साफ़ हो जाएगा, तितर की टांगें मजबूत हो जाए हो जाएंगी। अगर तितर आपका हल्की मस्ती करता था, कच्ची मस्ती करता है या मस्ती नहीं करता, तो इंशाल्लाह वो मस्ती करेगा, अबर मस्त नहीं होगा। अगर तितर आपका गर्म है, तो भी आप तीतर को ये पानी डालें। अगर आपका तीतर सर्द है तो भी डालें। ये तीतर पानी जो बनेगा ये मोतदिल पानी है, दिल बहार पानी है। हर मौसम गर्मी के मौसम में ये बहुत ही ज़बरदस्त नुस्खा है। आपके तीतर अगर गला मारते थे, गला मारते तो वो गला नहीं मारेंगे। खुराक कम खाते थे तो खुराक सही खाएंगे। तितर के साथ सही लग कर नहीं चलते थे, लड़ते थे तितरों के साथ टूर्नामेंट में, पाली में या तितरों के साथ, तो आप देखेंगे सुकून इत्मीनान के साथ जो है सो आपके तितर खड़े होकर जो है सो बुलाई करेंगे। अगर आप टूर्नामेंट पे लगाते तितर आपके भागते थे तो भागेंगे नहीं, सही होकर खड़े होकर बुलाई करेंगे, खुराक सही खाएंगे, इनकी टांगें मजबूत होगी, इनके अंदर एनर्जी ताकत जो है सो भरपूर आना स्टार्ट हो जाएगी, गला साफ़ हो जाएगा, मैदा इनका ठंडा हो जाएगा, ना ठंडा ना गर्म, मोतदिल रहेगा। ये आप हर पंद्रहवा दिन जो है सो ये पानी अपने परिंदों को डालें तो इंशाल्लाह आपके तितर जो है सो काफ़ी ज़्यादा बेहतरी में आना स्टार्ट हो जाएंगे। आप हमें दुआ करेंगे कि क्या नुस्खा बताया है आपने। जो भी तितर तितरों के साथ नहीं चलता था, लड़ता था, मस्ती करता था, वो सुकून के साथ जो है सो खड़ा होकर बुलाई करेगा। अगर आप ज़रूरत समझें तो फिर पंद्रह दिन के बाद जो है सो यही पानी फिर डालें, तितर आपके बेहतरीन से बेहतर, बेहतर से बेहतरीन होना शुरू हो जाएंगे। अच्छी बुलाई करेंगे, अच्छी रिज़ल्ट देंगे। अगर वो दो घंटे बुलाई करते थे तो वो बुलाई अपनी टाइम बढ़ाएंगे, मस्ती अपनी सही करेंगे, गला नहीं मारेंगे। आप चाहे इनको धूप पर रख भी कर भी बुलाएं तो तकरीबन आपके तितर जो सो गला नहीं मारेंगे। ये अगर आपने तजुर्बा करना है तो एक गिलास पानी के अंदर आप एक जो है सो चम्मच शहद का डालकर सुबह के टाइम पी लें तो शाम को आप खुद बताएंगे कि आपने क्या खाया क्या पिया है। तो ये थी हमारी आज की वीडियो। फिर मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए दीजिए इजाज़त। अल्लाह हाफिज़।